चिल्डरन, a very good morning to all of you, my beautiful kids, this is your GK class and today is a special day, you know why, because today I will take you all to a forest, okay, आज मैं आप सबको एक फोरेस्ट में लेके जाओंगी और वहाँ पे आपको beautiful beautiful animal से मिलवाओंगी, तो क्या आप मेरे साथ forest में चलेंगे, are you guys ready, so come on everyone, डरने के कोई बात नहीं है, यहाँ पे कोई भी animal आपको नुकसान नहीं पहुचाएगा, आपको सिर्फ उसके बारे में अच्छी अच्छी बाते जानने को मिलेंगी, और राइट, so come on, open your GK book, the page number 28, the name of the chapter is in the wild, okay, wild का मतलब आपको पता है, jungly, forest में आपको पता है, forest is the home for so many wild animals, forest में बहुत सारे wild animals रहते हैं, जंगली जानवर रहते हैं, हाँ तो आज हम कुछ उनहीं जानवरों के बारे में पढ़ा ही करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पर पढ़ते हैं, कुछ हमें given है, read the clues, clues को पढ़िए and identify the animals, और animal को identify कीजिए, मतलब की पहचानिये, you can use the clue box to name them, आप clue box का use कर सकते हैं, उसको name करने में, यहाँ पर आपको clue box दिया है, मतलब की help box, चलिए, number one देखते हैं, अब start हो रही है, हम लोग चल रहे हैं एक बहुत घने जंगल में, तो आपको डरना नहीं है, बहुत dense forest है, मेरा हाथ पकड़के सब बच्चे चलेंगे, मैम का, okay, so number one, I have a beautiful skin, सबसे पहले जब हम जाही रहे थे, हम चोड़ी बच्चे हैं, हमें तो कुछ पता ही नहीं है, है ना, तो हम क्या कर रहे हैं, मैम का हाथ पकड़के बज़ जंगल में घुसे ही थे, तो हमें सबसे पहले एक animal मिला, उसने हम से क्या कहा, I have a beautiful skin with black spot, मेरे पास एक beautiful skin है, और उस पे black color के spots है, I run very fast, और मैं बहुत तेज भागता हूँ, ठेके यह देखे, यह जो animal है, इसकी skin बहुत beautiful है, उस पे black color के spots है, और यह बहुत तेज भागता है, इसका नाम है leopard, इसने सबसे पहले अपना नाम क्या बताया, leopard, L-E-O-P-A-R-D, leopard, हिंदी में कहते है, cheetah, येस, very good, बिटा fastest animal होता है, leopard is the fastest animal, आल राइट, अब हम थोड़ा आगे बड़े, हमें एक और animal ख़ड़ा हुआ मिला, वो क्या कह रहा है, if I am a male, अगर मैं male होता, I have beautiful horns, मेरे पास बहुत संदर-संदर horns होते हैं, जिसको हम कहते हैं, antlers, ठीक है, ये देख रहे हैं आप, ये जो male होता है, उसमें बहुत संदर-संदर horns होते हैं, इसकी horn देख रहे हैं आप, seeing, इसको कहते हैं, deer, D-W-E-R, deer, ठीक है, हम इससे भी मिल लिए, उसके बाद हम फिर आगे गए, जैसे ही हम आगे गए, तो यहाँ पे कोई animal था, जिसको तो हम लोग जानते ही हैं, येस, लेकिन इसने अपना introduction कैसे दिया, I am a very big animal, मैं बहुत बड़ा जानवर हूँ, I have a long trunk, मेरे पास बहुत लंबी सून है, and a short tail, और छोटी सी tail है, tail कहते हैं पूच को, और trunk कहते हैं सून को, ठीक है, तो इन्होंने कहा कि, मैं एक बहुत बड़ा animal हूँ, I have a big trunk, and a small tail, इनका नाम इन्होंने बताया, कि कौन है, elephant, E for elephant, E, L, E, P, H, A, and T, elephant, clear, ठीक है, हमने इनसे भी friendship कर ली, उसके बाल हम और आगे बड़े, जैसे हम आगे बड़े, तो हमने देखा, अरे, इतनी लंबी गर्दन वाला animal, oh my god, ये कौन हो सकता है, इतनी लंबी गर्दन थो हमने आज तक देखी ही नहीं, yes, very good बच्चो, ये जो animal आपको देख रहा है, ये अपनी neck की वज़े से जाना जाता है, दुनिया में इतनी लंबी neck, और किसी की नहीं होती है, जो इस animal की neck है, ऐसी neck नहीं होती है, इसलिए इसको कहा जाता है, the longest neck, सबसे लंबी neck होती है, ठीके, अब इसने अपनी introduction कैसे दिया, I am the tallest land animal, मैं सबसे लंबा land animal हूँ, जमीन पे रहने वाला सबसे लंबा जानवर हूँ, I have a long neck, और मेरी गर्दन बहुत लंबी है, इसका नाम है giraffe, yes, इसकी यही खास बात है, कि इसकी जो गर्दन है, वो longest है, सबसे बड़ी है, ठीके, फिर हम थोड़ा और आगे बड़े, हमें एक बहुत अच्छा सा animal मिला, जो क्या कहता है, I have black patches around my eyes, मेरी आखों के चारों तरफ, black color के patches हैं, ears, and around my body, और मेरी body के तरफ भी आपको, black color के patches मिलेंगे, ठीके, ears के पास भी है, body पे भी है, eyes पे भी है, और मेरा नाम है panda, P-A-N-D-A, panda, yes, very good, यह जो pandas होते हैं, यह बहुत cute होते हैं, इनकी body पे black color के patches होते हैं, now come to the next, अब एक और हमें एक animal मिला, वो क्या कह रहा है, I live on both land and water, मैं land पे भी रह सकता हूं, जमीन पे भी रह सकता हूं, और पानी में भी रह सकता हूं, मेरा नाम है frog F-R-O-G frog मैं पानी में भी रह सकता हूँ और जमीन में भी रह सकता हूँ come to the next page अभी तो आगे चलना है forest बहुत बड़ा है एक second, एक second yes so next तेखेंगे I have a beautiful skin with orange and black stripes मेरी skin बहुत खुबसूरत है with orange and black strips ठीके मेरी skin पर black color के और orange color के strips पड़े हूँ है मेरी skin बहुत ब्यूटिफुल है और यह क्या है tiger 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 आपको बताए tiger is a national animal tiger एक national animal भी है next तेखेंगे I am a very heavy animal मैं बहुत heavy हूँ बहुत मोटा हूँ बहुत भारी हूँ भारी heavy मतलब भारी I am a very heavy animal मैं बहुत heavy animal हूँ I mostly have a horn near my nose और मुझे मेरी नाग के पास एक horn है मैं बहुत मोटा हूँ मैं बहुत heavy हूँ बहुत भारी भरकम हूँ के पास एक होर न गिविन हैं, ठीक है इसको कहते हैं rhinosaurus r hino rhino co c e r o s rhinos sareus हीं दिमें से कहते हैं बसना नहीं आपको हींडी में दो हींडा केउंड़ say yes kuy कि कह लेकि इसको राई नाम होता है rhinos सेरस, राइनो सेरस. Now, come to the ninth one. I look like a horse. मैं होर्स की तरह दिखता हूँ. I have black and white strips on my body. और मेरी बॉडी पे black and white color के strips पड़े हुए हैं. धारियां पड़े हुए हैं. Black and white color किसका नाम आपको पता है? Z for zebra. Yes, so write down Z E B R A zebra. The tenth one is, I am the largest bird but cannot fly. मैं एक सबसे बड़ी बर्ड हूँ, लेकिन उड़ नहीं सकती. I am the largest bird but I cannot fly. मैं दुनिया की सबसे बड़ी बर्ड हूँ, लेकिन मैं उड़ नहीं सकती. I cannot fly उड़ नहीं सकती हूँ. इसका नाम है ostrich. O-S-T-R-I-C-H. Ostrich. दुनिया की सबसे बड़ी बर्ड. O-K, clear हो गया? जिसकी spelling ना है, वो आप clue box से help देख सकते हैं, help ले सकते हैं. O-K, तो आपको Sorry, आपको इसी तरही के से neat and clean अपनी book में fill करना है. O-K, children. Bye everyone. Have a nice day. Bye.